बाथरूम के यह दस गुप्तनियम लाएगे घर में खुशाली नमबर एक बाथरूम का नल तूटा हुआ नहीं होना चाहिए यदि नल से पानी टपकता रहता है तो इससे घर में धन की हानी होती है नमबर दो बाथरूम के दर्वाजे को हमेशा बंद करके रखना चाहिए बाथरूम का दर्वाजा यदि खुला रहता है तो इससे नकारात्मक उर्जा फैलती है जिससे आपके करियर में अवरोध पैदा होता है नमबर तीन बाथरूम को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए इसका प्रभाव आपकी आर्थिक स्थिती पर पड़ता है और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है कार्य हो जाने के पश्चात बाथरूम के पानी को सुखा देना चाहिए नमबर चार बाथरूम में पानी की बाल्टी या फिर तब को हमेशा भर कर रखना चाहिए यदि बाल्टी खाली है तो उसे पलट कर रखें इससे घर में सुख सम्रिधी बनी रहती है नमबर पांच बाथरूम के वास्तु में नीले रंग का बहुत महत्व है नीला रंग खुशाली का प्रतीक माना जाता है इसलिए बाथरूम में नीले रंग की बाल्टी एवं मग रखना चाहिए घर में बाथरूम के दर्वाजे के सामने कभी भी आइना नहीं लगाना चाहिए ऐसा करने से घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवाह होने लगता है नमबर साथ बाथरूम घर के उत्तर या उत्तर पश्चिम कोने में होना चाहिए कभी भी बाथरूम दक्षिन, दक्षिन पूर्व या दक्षिन पश्चिम देशा में ना बनवाए नम्बर आठ वास्तु के अनुसार किचन के सामने या फिर बगल में बातरूम नहीं होना चाहिए तॉयलट सीट पश्चिम में या उत्तर पश्चिम में होनी चाहिए नम्बर नौ बातरूम में हमेशा हलके रंगे टाइस लगाना चाहिए या हलके रंग का ही पेंट करवाएं नमबर 10 इलेक्ट्रिक से जुड़े सामान जैसे स्विच बोर्ड, गीजर, फैन इत्यादी दक्षिन पूर्व दिशा में लगवाना चाहिए